Hi friends, welcome to MKV special tech education. तो my dear friends, आज के इस वीडियो में हम जो है बात करेंगे आईटीआई वाले उन कैंडिडेट्स के बारे में जिनका एग्ज़ाम जो है रह गया है, एग्ज़ाम बाकी है, और उनके एडमिट कार्ड से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। तो डियर फ्रेंड्स, सबसे पहले आईटीआई वाले बे कैंडिडेट्स जो जो है 2016 से 18, 19 से 20 वाले सेशन, 17 से 19 वाले सेशन के कैंडिडेट्स हैं, यानी यहाँ पर हम 2016 में जिन कैंडिडेट्स ने एडमिशन लिया हुआ है और जिनका एकेडमिक सेशन 2016 से 18 है, इसके अलावा 2017 में एडमिशन लेने वाले कैंडिडेट्स का 2019 में एकेडमिक सेशन होगा। तो इन सभी कैंडिडेट्स के एडमिट कार्ड से रिलेटेड बहुत ही नए अपडेट के बारे में बात करेंगे। अगर आप भी आईटीआई के छात्र हैं और आपकी भी सीबीटी एग्ज़ाम होना है जिसके लिए आप हाल टिकट का इंतज़ार कर रहे हैं, तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, जिससे कि आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट ना रहे। आपके एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होंगे, कैसे आपको डाउनलोड करना है, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। सो गाइज़, अगर आपने भी आईटीआई किया हुआ है और आप भी सीबीटी एग्ज़ाम के इंतज़ार में एडमिट कार्ड का इंतज़ार कर रहे हैं, तो आपका इंतज़ार अब ख़त्म हो जाता है। अब आपको पूरी सही जानकारी पता चल जाएगी कि कैसे आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, किस तिथि से किस तिथि तक आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड होंगे। तो देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो है ministry of skill development and entrepreneurship की ऑफिशियल वेबसाइट पर आए हुए हैं और यहाँ पर जितने भी अपडेट्स होती हैं सारी अपडेट्स एमएचडी की वेबसाइट पर अपडेट की जाती हैं, यानी डायरेक्टरेट ऑफ जनरल ट्रेनिंग की ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है अपडेट की जाती हैं। तो यहाँ पर आप एडमिट कार्ड से रिलेटेड एक जो है इम्पोर्टेंट अपडेट देख पाएंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जितने भी न्यूज़ एंड अपडेट्स होते हैं, न्यूज़ एंड अपडेट्स का ये कॉलम है या पैरा है, यहाँ पर जितनी भी नए अपडेट्स या फिर जितना भी नया न्यूज़ होता है इसी कॉर्नर पर आपको मिलेगा या इसी यहाँ पर आपको जो है इसी वेबसाइट में यहीं पर मिलेगा। तो जितने भी अपडेट्स होते हैं इसमें हाल टिकट का अपडेट्स आप देख पा रहे हैं, hall ticket eligibility schedule for supplementary examination, मतलब जो बैक वाले कैंडिडेट्स हैं उनका जो एग्ज़ाम है, है ना, वो सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम के लिए आपका यहाँ पर हाल टिकट से रिलेटेड इम्पोर्टेंट अपडेट है जो कि मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है एनसीवीटी एमआईएस पोर्टल के द्वारा ये वेबसाइट जो है, इस ऑफिशियल वेबसाइट पर ये नोटिस डाला गया है जो कि आप देख पा रहे हैं सेकेंड अगस्त 2021 को ये नोटिस डाला गया है, जिसकी डेट की बात करेंगे तो all directors, all reasoning regional directors को ये जो है फॉरवर्ड किया गया है।
तो यहाँ पर हम सारी डिटेल्स को छोड़ते हुए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स में आएंगे जो कि आपके हाल टिकट को मैच करता है, यानी हाल टिकट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट। यहाँ पर आप देखिए तेरह सितंबर से चौदह सितंबर, पंद्रह सितंबर, यहाँ एग्ज़ाम की अगर आपने वीडियो को नहीं देखा है तो ये एग्ज़ाम का शेड्यूल है और इस शेड्यूल को अगर आपने नहीं देखा है तो आप मेरे पुराने वीडियोस को देख सकते हैं, उसमें पूरी डिटेल आपको बताई गई है कि आपका जो एग्ज़ाम है किस डेट में, किस ट्रेड वाले का, किस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम आपका कंडक्ट कराया जा रहा है ना। तो यहाँ पर एमएसडी का ऑफिशियल वेबसाइट से ये जो नोटिस मैंने डाउनलोड किया है इसी में मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि आपका जो डाउनलोड होने का है एडमिट कार्ड वो कब से कब तक होगा, पूरी डिटेल इसमें दी गई है, आपको कहीं बाहर नहीं जाना है। यहाँ पर आइए, देखिए यहाँ पर आते हैं upload of centre mapping and generation of hall tickets through NCVT MIS portal for semester system and annual system. यहाँ यानी बात की गई है सेमेस्टर वाले कैंडिडेट्स की भी और एनुअल जिनका एनुअल सिस्टम है उनका, है ना, डीएसटी ट्रेनिंग को भी यहाँ पर जो है इंक्लूड किया गया है। तो इनके एडमिट कार्ड 9 अगस्त से 13 अगस्त के बीच में जो है यहाँ पर आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड जो है हो जाएंगे और होने लगे हैं। ये स्टेट डायरेक्टर की तरफ से ये मैसेज है। Downloading of hall ticket from NCVT MIS portal and issue to eligible trainees for September semester system and annual system. तो यहाँ पर भी ये जो है हाल टिकट कब से आप जारी करेंगे, चौदह अगस्त से उन्नीस अगस्त तक आपको हॉल टिकट जो है मिल जाएगी। आईटीआई के प्रिंसिपल आपको हॉल टिकट जारी करके दे सकते हैं या फिर आप खुद अपना हॉल टिकट जारी कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, अगर आप भी आईटीआई वाले कैंडिडेट्स हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि आपका जो आईटीआई से रिलेटेड, एग्ज़ाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, ताकि आपको इस वीडियो के माध्यम से सारे डाउट्स भी क्लियर हो जाएंगे। और अगर आपके और भी नए अपडेट्स आने वाले नए अपडेट्स हैं, है ना, आपको गाइडेंस की ज़रूरत है तो आप जो है यहाँ पर आकर चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, जिससे कि आपको लगातार सभी अपडेट्स मिलती रहेंगी और आपके कैरियर से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट हम लाते हैं। अगर आपके लिए यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.